व्लॉग तो स्वागत है आपका हमारे विमल टाक व्लॉग्स में आज हम बनाने जो जा रहे है पास्ता बनाने की एक निंजा टक्नीक जो की काफी इजी वे हैं तो यह मोस्ली जो इनको आलकस आता है जो बैचलर्स है वैसे भी एक इजी वे इस बता देता हूं स्टार्ट करन करिए गान कमेंट्स में जरूर बताईएगा आप क्यों को कैसा लगा ओके सो आई ये चलिए तो भाई निंजा टेक्निक से बना रहे हैं तो निंजा को हतोडी भी तो चाहिए होगी यह तोडी की जगा हम यूज करेंगे व्रेंग पांग आये चलिए सबसे पहले पानी डाल लीजिए और अब आज़ी तो डालें इंडेक्शन और नहीं किया रहा बट आये चलिए इंडेक्शन भी ओन हो चुका है पानी की मात्रा और बढ़ा लेंगे अब थोड़ा सा इसमें नमक भी पालेंगे गी टेल कुछ भी डाल सकते हैं इसमें अब थोड़ा सा इसे गरम होने दीजिए तो भाई थोड़ा सा यह गरम हो गया है अब मैं में इंग्रीडियंस का यूज कर लेना जी है जो हमारा पास्ता है जी अब यह थोड़ी सी आप प्यास डार लीजिए वैसे आप वेजी में आप इसमें सिम्ला में च्यूज कर सकते हैं इसको थोड़ा उबलने देते हैं जब तक यह उबल जाता है और आप इसको पूरा अच्छे से उबाल लीजिएगा जब तक यह अच्छे से पूरा बॉइल नहीं हो जाए इसको दो मिनिट के लिए और करते हैं यह एकदम बॉइल हो गया है मैंने इसका एक्स्ट्रा पानी जो भी निकाल दिया अब क्या करना है हमको एक बाउल ले लेना है कि अ क्या है कि देन आप इसको बॉइल में निकाल लेज़ पास्ता है और इसमें आपको क्या करना है है कोई भी म्योनेश ले सकते हैं आप ओके इसमें आप म्योनेश डाल दीजिए तोड़ा सा बटर अचिरी फ्लेक्स और इगे नो ओके इसको मिक्स कर लीजे डालने को इसमें मैं वेजिस डाल सकता था बट मुझे वेजिस पसंद नहीं है तो मैं स्केप कर दिया मैंने आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं ओके अपना जो पास्ता है यह थोड़ा सा और और इगे नो डाल देते हैं इसमें अपना जो अपना चाहें वास्ता जो एक्दम रेडी होने वाला है कर दो कि अज़ें कि अज़ने इसको सफ कर लेता हूं भी आप दो है अ अ ही ही पास्ता मेरे एकदम रेडी है मेरे को काफी पसंद है अगर आप भी रेसिपी ट्राइ करते हैं मेरी तो ज़रूर ट्राइ करिए और अगर आपको अच्छी लगते हैं तो ज़रूर कमें बताइएगा आपको कैसा लगा शेयर करिएगा मालन ज़रूरा आपको का अपक्ड़ कात्यों झाल झाल